दोस्तो इस दुनिया में कुदरत के रचाईवे काफी रचनाय हैं जिसमें इंसान, जानवर, नदिया, सरोवर काफी चीजे सामिल हैं बेसक इस दुनिया में रचीवे रचनाय बहुत खुबसूरत हैं जिनकी जितनी तारिफ की जाए कम हैं आज हम ऐसे ही दुनिया के 5 महेंगे जानवरों के बारे में बात करेंगे नमबर 5 मीसी काउ मीसी एक होल स्ट्रीम डिट की गाय है जिसे 2009 में दसमल 9 मिलियन एम्री की डॉलर में निलामी किया गया अगर इंडियन रुपीस में बात की जाए तो 7 कड़ोर 10 लाग रुपया ये आज तक की बीची गई दुनिया के सबसे महेंगे गाय है इस नस्र की गाय आम तोर पर 680 से 770 किलोग्राम की होती है जबकि ये अपने जीवन काल में करीब करीब 40,000 लीटर से ज़्यादा दूद देती है जबकि एक साधरन गाय अपने जीवन काल में 10,000 लीटर से कम दूद देती है पिछले 30 से 40 साल में एमरीका और कनाड़ा में इन गायों की संक्या भारी बढ़ उत्री हुई है जिसकी वज़ा से दूद उत्पादन में तेजी आया पर एक बात आपको पता होना चाहिए इस गाय को पालना और महंगा होता है दोस्तो ये जो अनोखा धंका दिखने वाला परिंदा जिसे आप देख रहे है ये बलेक को काटो है ये नौट उस्टेलिया और उसके समीप वाले आईलेंड में पाया जाता है ये दुनिया के सबसे महंगे परिंदों में से एक है दोस्तो अगर बात की जाए इसके चाल चलन के बारे में तो इसका चाल उतना खुस मिजाज नहीं है क्योंकि इस परिंदे को कैद करके रखना इतना असान नहीं है अगर आपसे छोटी सी भी गलती हुई तो ये गुस्से से लाल हो जाता है पर दोस्तो अगर इसकी समझदारी की बात की जाए तो ये उसमें अवल है क्योंकि अगर आप इसे पिंजडे के अंदर कभी तंग करेंगे तो ये उसे भूलता नहीं है ये बाहर आने पे उसे बदला जरूर लेता है पर दोस्तो ये परिंदे ज्यादा दिन जीवित नहीं रहता इसकी आयू काफी कम है और दोस्तो इसकी कीमत 22 लाख रूपय है नमबर थ्री डीब राजस मंकी डीब राजस औरो मंकी के नसल से अलग है ये बंदर मद्य ऐफरिका के भूमी में पाया जाता है दोस्तो अगर बात की जा इसकी कुछ खूबी के बारे में तो ये बंदर लोगों की नजरों से छिपने में माहिर होता इसकी यही खूबी इसे औरो बंदर की प्रजातियों से अलग करता इसलिए इसे ढूनना इतना आसान काम नहीं होता दोस्तो इसकी आयू लगवग 22 वर्स तक होता दोस्तो यह बंदर अपने दल के साथ चलता अगर इसके दल का नर बंदर बुड़ा हो जाए तो यह उस दल का मुख्या बन जाता दोस्तो इसकी कीमत 10,000 डॉलर है जो कि इंडियन करेंसी में इसकी कीमत 7,500,000 है नमबर टू सर लैंसी लोट इंसो दोस्तो यह जानवर हमारे टॉप फाइब लिश्ट में से अलग है क्योंकि दोस्तो इसे खरिदने में नहीं बलकि सारा पैसा इसका कलोन बनाने में लगा है जो लगबग 1,55,000 अमरीकी डॉलर है अगर इंडियन रुपीज में बात की जाए तो 1,75,000 है दरसल एडगरी और नीना ने अपने डॉग लेंग्स कोट को कैंसर के कारण खो दिया तब वो दोनों अपने पैट को खो देने का दुख बरदास नहीं कर पा रहे थे क्योंकि उस समय उसका पैट एक्दम यंग था इसलिए उन दोनों ने अपने प्यारे पैट को दुबारा जनम देने का फैसला किया और उसका कलोन बनवाने की कोशिश सुरू कर दी जिसमें उन दोनों ने पैशे के साथ साथ अपना समय दिया और नतीजा यह रहा आज उनके पास वो पैट जिन्दा है जिसका नाम उनोंने सर लैंसिलोट इंसो रखा है दोस्तो आपने जू के अंदर तो लायन देखा होगा अपकोस 90 परसंट लोग इसे देखने जू जाते हैं लेकिन क्या आपने कभी वाइट लायन देखा है लायन की यह स्पेसिस बहुत रेर है सन 1900 से पहले यह समझा जाता था कि यह एक फ्रिक्सन है असन में यह लायन इस प्रित्वी पे मौझूद ही नहीं है लेकिन सन 1900 के बाद 1975 में कुछ लोगों ने इसकी प्रित्वी में रहने की पूष्टी की कहा जाता है कि यह जीत 200 साल पहले बिलियूथिक इराम के बरफीले इलाके में रहता था और यही कारण है जिसके वज़े से यह स्नो वाइट हो गया और जैसे जैसे वक्त बदलता गया यह ग्लोबर वार्मिंग के कारण दुल्लव होता चला गया अगर बात की जा इसकी संख्या के बारे में तो इसकी कुल संख्या अब लगव तीन सो है दोस्तो इसकी कीमत एक करण चालिस लाक है